Friends, this is Akanksha Singh, welcome you on YouTube channel WaytoJRF. ये है वन लाइनर क्वेश्चन आंसर का पार्ट नंबर ट्वेल्व। इसके पहले इलेवन वीडियोस आ चुके हैं, वो अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो उनको भी आप ज़रूर देखिएगा। और लास्ट वीडियो में हमने सेवनटीन को सेवेंटी क्वेश्चन तक हमने डिस्कस किया है। आज हम सेवेंटी वन से स्टार्ट करेंगे डिस्कशन। एंड अगर उससे पहले वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ये जो वन लाइनर क्वेश्चन है ये HomeScience से रिलेटेड किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की या फिर HomeScience से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आपको हेल्पफुल है। सो क्वेश्चन क्या है, changes occur during ripening of fruits containing pectin. Fruits में हमने पढ़ा है पेक्टिन होता है जो कि जेली बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। अगर पेक्टिन नहीं होगा तो जेली नहीं बनेगी। तो ये जो पेक्टिन है फ्रूट में, जैसे जैसे फ्रूट राइप करता है, मीन्स जैसे जैसे फ्रूट पकता है, ये पेक्टिन जो है कई सारे फॉर्म में चेंज होता रहता है। तो वो सबसे पहले जो फ्रूट में प्रेजेंट होता है वो होता है प्रोटोपेक्टिन। और जैसे जैसे फ्रूट पड़ना पकना स्टार्ट होता है ये प्रोटोपेक्टिन से चेंज होता है पेक्टिनिक एसिड, पेक्टिनिक से pectin and then pectic acid. ये पूरा साइकिल है एक फ्रूट का। जब फ्रूट में स्टार्ट में होता है प्रोटोपेक्टिक, जो कि जैसे जैसे फ्रूट राइप करता है या पकता है, ये protopectic pectinic acid, pectinic acid से पेक्टिन, पेक्टिन से पैक्टिक एसिड में चेंज होता रहता है। और ये सीक्वेंस मोस्टली नेट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें इसका सीक्वेंस पूछा जाता है। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि फ्रूट में अगर फ्रूट से अगर जेली बनानी है तो उसमें कौन सा एक सब्सटेंस है या कौन सी चीज़ है जो प्रेजेंट होना ज़रूरी है, तो वो होता है pectin. Next question is preservative added in colourful juices. जो जूस हैं, जो कलरफुल जूस होते हैं, उनमें कौन सा प्रिजर्वेटिव यूज़ किया जाता है? Sodium benzoate. और अगर preservative added in colourless fruit, जिनमें ऐसे जूस जिन जो कलरलेस होते हैं, जिनमें कोई कलर नहीं होता है, उनके प्रिजर्वेटिव के लिए पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट यूज़ होता है। और ऐसे जूस जिनमें कलर होता है उनमें सोडियम बेंजोएट यूज़ होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये दोनों इम्पॉर्टेंट हैं कि जो कलर कलरफुल फ्रूट है या कलरफुल फ्रूट से जो जूस निकलता है उसके लिए सोडियम बेंजोएट यूज़ होता है एज अ प्रिजर्वेटिव। और जो कलरलेस फ्रूट जूस हैं, जिनमें कलरलेस जूस हैं वो उनमें पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट यूज़ होता है। Next question is anti caking agent use in fruit powder. जो फ्रूट का जो पाउडर बनता है, क्योंकि हमने देखा होगा जो पाउडर आता है मार्केट से वो पाउडर बिल्कुल अलग-अलग होता है, एक दूसरे में चिपका नहीं होता, उसमें लम्प्स नहीं होते हैं। तो उसके लिए उसको हम बोलते हैं एंटी केकिंग, मीन्स पाउडर को लम्प्स में नहीं बनने देता है। इसके लिए कौन सा एजेंट यूज़ किया जाता है? वो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड, और जिसको बोलते हैं एंटी केकिंग।
अगर एंटी केकिंग एजेंट नहीं होगा तो पाउडर जो है ये लम्प्स में बन जाएगा। इसीलिए पाउडर को, जो भी पाउडर है वो लम्प्स में ना बने, उसमें मॉइस्चर ना आए, पाउडर जैसा है फाइन वैसा ही रहे, इसके लिए इसमें एक एजेंट यूज़ किया जाता है, इसको बोलते हैं silicon dioxide. Next question is the development of rancidity in edible oils prevented by the use of. Rancidity, oil में जो एक ख़राब स्मेल आने लगती है, जब तेल ख़राब होने लगता है, उसको बोलते हैं रेंसिडिटी। और ये होता किससे है? ऑयल में जब मॉइस्चर आ जाता है या पानी, हम बोलते हैं ना मॉइस्चर, जब तेल में जब मॉइस्चर आ जाता है या फिर एयर के साथ जब रिएक्शन करने लगता है तब उसमें ये रेंसिडिटी होती है। मीन्स जब तेल ख़राब होने लगता है, ख़राब होने की प्रोसेस को रेंसिडिटी कहते हैं। और ये रेंसिडिटी को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है, कि कैसे तेल को ख़राब होने से बचाया जा सकता है, तो वो है B H A, butylated hydroxy anisole. B H A butylated hydroxy anisole को यूज़ करके तेल को ख़राब होने से बचाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज रेनेट और एसिड इज यूज्ड एज। जो रेनेट है या फिर एसिड है इसको यूज़ किया जाता है as a coagulating agent in milk. Rennet से पढ़ा होगा आपने रेनिन, रेनिन एंजाइम, जो कि जो छोटे बच्चे होते हैं, जो इन्फेंट्स होते हैं, उनके स्टमक में ये नेचुरली प्रेजेंट होता है, क्योंकि जो छोटे बच्चे जब मिल्क कंज्यूम करते हैं तो ये रेनिन एंजाइम जो है ये मिल्क के डाइजेशन में हेल्प करता है। तो यहाँ पे क्या है, रेनेट और एसिड ये मिल्क को कोगुलेट करने में हेल्प करते हैं। अब कोगुलेट करने में हेल्प कर रहे हैं मीन्स ये जो रेनेट और एसिड है ये, ये प्रोटीन पे रिएक्शन कर रहे हैं, क्योंकि प्रोटीन ही है मिल्क में जो कोगुलेट होता है। तो ये रेनेट और एसिड मिल्क में जो प्रोटीन प्रेजेंट है, प्रोटीन, प्रोटीन पे एक्ट करते हैं और प्रोटीन को कोगुलेट कर देते हैं। Next question is step in processing of tea. Tea के प्रोसेसिंग में कौन से स्टेप, क्या स्टेप्स यूज होते हैं? सबसे पहले withering, rolling, fermentation, drying, sorting and grading, उसके बाद पैकेजिंग। यहाँ पे ये टर्म है फर्मेंटेशन। तो हमने पढ़ा है ब्लैक टी और ग्रीन टी। जब फर्मेंटेशन होता है तब ये ब्लैक टी बनती है। अब ये फर्मेंटेशन वाला जब स्टेप स्किप कर दिया जाता है तब ग्रीन टी बनती है। ब्लैक टी और ग्रीन टी में बस यही एक डिफरेंस है, जहाँ पे फर्मेंटेशन होता है वो ब्लैक टी होती है और जहाँ पे फर्मेंटेशन नहीं होता है वो बनती है ग्रीन टी। और ये इसका सीक्वेंस मोस्टली नेट एग्जाम में पूछा गया है। तो withering, rolling, fermentation, drying, sorting and grading. और ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि ये ब्लैक टी और ग्रीन टी में मेन क्या डिफरेंस होता है, तो मेन होता है डिफरेंस फर्मेंटेशन का। ग्रीन टी में फर्मेंटेशन नहीं होता है। Next is orange colour In black tea beverage is due to, जब ब्लैक टी होती है, जब उसको बनाते हैं तब उसमें ऑरेंज कलर आता है, तो वो किसकी वजह से आता है? थियाफ्लेविन। थियाफ्लेविन एक कंपोनेंट प्रेजेंट होता है जो ऑरेंज कलर देता है ब्लैक टी में। Next question is egg cell is made up of, जो एग सेल है वो किससे बना होता है? Calcium carbonate C A C O three. Next question आता है quality of egg can be जज बाय, जो एग की क्वालिटी है उसको जज किया जा सकता है या फिर एग की क्वालिटी को कैसे चेक किया जा सकता है। तो एक तो यहाँ पे दिया है कैंडलिंग, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि एग की क्वालिटी को जज करने के क्या-क्या तरीके हैं। एक तो है कैंडलिंग, ठीक है। कैंडलिंग में मीन्स कैंडल के सामने से, कैंडल एक बंद रूम में कैंडल जलाते हैं और उसके सामने एग को देख रख के देखते हैं। अगर एग ख़राब होगा तो उसमें अंदर क्रैक्स दिखेंगे, अगर क्रैक है तो क्रैक दिखेगा और जो भी है उसमें कैंडलिंग में दिखता है। उसके बाद आता है व्हाट एग को, अगर फ्रेश एग है उसको पानी में डालेंगे तो वो पानी में नीचे सिंक कर जाएगा, बैठ जाएगा। बट अगर एग को काफ़ी दिन हो गया है, लाइक सेवन टू टेन डेज़ हो गया है उसको रखे रखे, तो एग को जब पानी में डालेंगे तो ये पानी के ऊपर फ्लोट करेगा। वो क्यों? क्योंकि एग में एक जगह, ऊपर कॉर्नर में एक जगह पे एयर सेल होता है। ये एयर सेल जैसे जैसे एग की एज होती है, मीन्स एग ज़्यादा दिनों तक रखा रहता है, तो ये एयर सेल बड़ा होने लगता है। अब जैसे जैसे एयर सेल बड़ा होने लगे, बड़ा होगा मीन्स इसमें एयर का अमाउंट बढ़ता जाएगा। जब एयर का अमाउंट बढ़ता जाएगा तो ये पानी के ऊपर फ्लोट करेगा। और जो फ्रेश एग होता है उसमें ये एक जो एयर सेल है बहुत छोटा सा होता है, तो फ्रेश एग जो है वो पानी में नीचे बैठ जाएगा और जितना पुराना होता जाएगा एग वो ऊपर पानी में फ्लोट करेगा। और जैसे जैसे एग जितने दिनों तक रखा रहेगा एग की जो अल्कलिनिटी है वो बढ़ती जाएगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो एग की क्वालिटी के बारे में बताते हैं। Next question is coconut fat is a rich source of lauric acid. और लॉरिक एसिड अगर हम बात करें तो मोस्टली ये कोकोनट में ही पाया जाता है। अगर हम रिच सोर्स की बात करें तो ये कोकोनट में ही पाया जाता है। Then milk is a, milk एक इमल्शन है, ठीक है, डाइल्यूट इमल्शन। इमल्शन का क्या मीनिंग होता है? जहाँ पे फैट और वाटर, ठीक है, फैट और वाटर हम बोल सकते हैं, फैट को हम ऑयल भी बोल सकते हैं। ऑयल और वाटर जब एक साथ मिले हों उसको हम इमल्शन बोलते हैं। नॉर्मली पानी लो, पानी में अगर ऑयल डाल के उसको मिक्स किया, कुछ देर के बाद देखेंगे ऑयल ऊपर लेयर बना के तैरने लगता है और पानी नीचे हो जाता है, तो ये इमल्शन नहीं होता है। अगर हम बात करें नेचुरल इमल्शन की, तो मिल्क एक नेचुरल इमल्शन है जिसमें ऑयल मीन्स फैट और वाटर एक साथ हैं और उनको तब तक हम अलग नहीं कर सकते हैं जब तक उनको अल-, किसी सेपरेटर की हेल्प से अलग ना किया जा सके। क्योंकि क्रीम मिल्क में कैसे निकालते हैं, उसको सेपरेटर से अलग करते हैं या कोई मेथड हम यूज़ करते हैं तभी तो क्रीम निकलती है, अदरवाइज़ मिल्क में वाटर और क्रीम को अलग नहीं किया जा सकता है। तो ये नेचुरल इमल्शन है। Milk is a dilute emulsion.
Colloidal dispersion and true solution. अगर हम बात करें इमल्शन की, तो इमल्शन दो टाइप के होते हैं, oil in water emulsion and water in oil emulsion. तो दो टाइप के हैं, इसमें आपको बताना है ये मिल्क कौन सा वाला है। इमल्शन की अगर हम बात करें तो ये दो टाइप के होते हैं, ऑयल इन वाटर ये एक टाइप हो गया, second is water in oil. तो दोनों के एग्जाम्पल आपको बताने हैं। एक का एग्जाम्पल तो मिल्क है, तो मिल्क किसका एग्जाम्पल है ये आपको बताना है, बचा दूसरा वाला उसका भी आपको बताना है कि एग्जाम्पल क्या है। Next question is dietary fibres are classified as dietary fibre, insoluble and soluble dietary fibres. Next question is moist cooking. Moist cooking means जहाँ पे कुकिंग में वाटर यूज होता है उसको हम बोलते हैं मॉइस्ट कुकिंग। तो बॉइलिंग 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। उसके बाद simmering just below the boiling point means 82 से 99 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में होता है। Stewing 98 degree centigrade, pressure cooking 120 degree centigrade. ये कुछ मॉइस्ट हीट कुकिंग के मेथड हैं। नेक्स्ट आता है dry heat cooking. Dry heat cooking means जहाँ पे मॉइस्चर की या वाटर की कोई ज़रूरत नहीं होती है उसको हम बोलते हैं ड्राई हीट कुकिंग। ग्रिलिंग और ब्रॉयलिंग, रोस्टिंग एंड बेकिंग, ये हैं dry heat cooking. Next question है aroma content of aromatic rice. जो एरोमेटिक राइस होते हैं उनमें अरोमा किसकी वजह से होता है, तो वो होता है एसिटिल वन वन पायरोलाइन। जो एरोमेटिक राइस होते हैं उनमें अरोमा होता है एसिटिल वन वन पायरोलाइन की। ये हम बोल सकते हैं कि ये एसिटिल वन वन पायरोलाइन ये प्रेजेंट होता है एरोमेटिक राइस में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है phases of fat absorption. Fat को जो बॉडी में एब्जॉर्ब होता है उसकी फेजेस क्या-क्या हैं, तो सबसे पहले emulsification, then mucosal uptake, then esterification and chylomicron formation. ये स्टेप हैं जब हम बोल सकते हैं फेजेस हैं फैट के एब्जॉर्प्शन की बॉडी में। तो इसका भी सीक्वेंस मोस्टली NET_EXAM में ही पूछते हैं। Next question is the hormone which increase hunger. Hormone जो हंगर को इंक्रीज करते हैं वो क्या है, गिरेलिन एंड लेप्टिन। ये दो हार्मोन हैं जो हंगर को इंक्रीज करते हैं। तो जो क्वेश्चन है आपके लिए वो है इमल्शन दो टाइप का होता है, oil in water emulsion and water in oil emulsion. दोनों के एग्जाम्पल क्या-क्या हैं ये आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। एंड मिलते हैं ने-, नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, good luck, bye bye.